गिलेपन, पकलेपन, छोटेपन की समस्या से परेशान है या वह जो बहुत जल्दी जह जाते हैं, दोस्तों इले बहुत ही जबरदस उपाए है और मुझे पूरी उम्मीद है कि अगर आप इसे सही तरीके से प्रयोग कर लेते हो, तो आपकी सभी समस्या एक खत्म हो जाएंगी, जी हाँ दोस्तों, आप इसे इस्तमाल करके लंबी रेस का घुरा बन जाएंगे, तो आए दोस्तों जानते हैं कि यह नुस्खा कैसे बनाते हैं, उससे पहले मैं आपको बताना चाहँगी कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो विडियो के नीचे रेज कलर के बटन पर क्लिक जरूर कर दें, तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इस जवरदस्त नुस्खे के बारे में सबसे पहले बात करते हैं सामगरी की, इसके लिए हमें चाहिए 200 ग्राम लहसुन, 500 ग्राम शुद्ध शहद एक कांच की बड़ी बोतल नुस्खा बनाने का तरीका, दोस्तों सबसे पहले आप 200 ग्राम लहसुन को अच् 500 ग्राम शुद्ध शहद में अच्छी तरह से मिक्स कर लें और एक बोतल में इस मिश्रन को भर दें और बोतल का ढखकन पूरी तरह से टाइट कर दें अब इस बोतल के गेहूं की बोरी में आठे की बोरी में बीच में रख दें और एक महीने तक ऐसे ही रखा रखने दें एक महीने के बाद आप इस बोतल को निकाल लें अब यह नुस्खा आपके लिए रेडी हो गया है नुस्खा इस्तमाल करने का तरीका दोस्तों आप इस नुस्खे में से रोजाना 10 ग्राम की मात्रा में 40 सेकंड 50 दिनों तक सुबह खाली पीट इस्तमाल इस्तमाल करें दोस्तों अगर आप अनुशाशन के साथ 40 दिन तक इस नुस्खे का प्रयोग कर लेते हो तो आपके औजार में डीलेबन की समस्या खत्म हो जाएगी और कोई भी यून समस्या आपको नहीं रहेगी दोस्तों उमीद है आपको इस प्रयोग से सो प्रतिश्यत फाइदा होगा अगर आपको